Hello guys, my name is Amit Saini और जनरल स्टडीज़ के सेक्शन में इंडियन Economy के लेक्चर 3 में आपका स्वागत है। बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर्स हम यहाँ पर समझ रहे हैं और इन्हीं के बेसिस के ऊपर सारी Economy टिकी है। दिन रात हमारे सामने जो है बात होती है Economy की और जो परेशानी का स्टेज है उसकी बात होती है, जीडीपी के नंबर्स की बात होती है, ये क्या कॉन्सेप्ट है, क्यों ये काम आता है, ये सब की बात करेंगे और इसमें क्या खासियत है, इसमें की क्या कमियां हैं, ये सब हम बात करेंगे, किस तरह से डिसाइड होता है, इन फैक्टर्स की हम बात करेंगे। इससे पहले लेक्चर जितने भी आ रहे हैं वो आपको मैक्सिमम समझ में आए, इसके लिए मैंने कुछ जो टेक्स्ट बुक्स बताई हैं वो इम्पोर्टेंट हैं। बाकी कोर्स में चीज़ें कवर हो रही हैं और नेसेसरी नहीं है कि आप एडिशनल मटेरियल पढ़ो, लेकिन ये है कि परफेक्शन जो है वो लाने के लिए आपको 3 बुक्स मैंने बताई हैं, पॉलिटी की लक्ष्मीकांत और इंडियन Economy की रमेश सिंह बताई है, और हिस्ट्री के लिए मैंने बिपिन चंद्रा या फिर स्पेक्ट्रम कोई से भी आप पढ़ सकते हो। ये 3 बुक्स बताई हैं। और करंट अफेयर्स तो कोई भी मैगजीन आप एक ले लीजिए और उसको पढ़िए। इसके अलावा इन चीज़ों को कवर कोर्स में तो किया ही जाएगा और मैक्सिमम रिटेन कर पाए आप इन्फॉर्मेशन को, यही इस कोर्स का गोल है। ठीक है, तो अगर आप इस चीज़ को समझेंगे तो जो रिसोर्स आपने इसमें लगाया है वो बहुत ही मीगर होगा, क्योंकि जो इसका इम्पोर्टेंस है वो बहुत ज़्यादा है इस एग्ज़ाम के अंदर। और देखिए, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आने वाले हैं और उसके अंदर आपको आपके याद किए हुए के ऊपर कॉन्फिडेंस होना चाहिए, तब एमसीक्यू वाला जो फॉर्मेट है लोग क्लियर कर पाते हैं। हो सकता है आपने बहुत कुछ पढ़ा हो, आपने 10 बुक्स पढ़ी हो, 10 गुना किसी से पढ़ा हो, लेकिन आप उस इन्फॉर्मेशन को रिटेन ही ना कर पाएँ, एमसीक्यू फॉर्मेट के अंदर कॉन्फिडेंट ही ना हो पाएँ, तो फिर मतलब नहीं बनता है। लेकिन अगर आपने कम सोर्सेस को रेफर किया है लेकिन आप कॉन्फिडेंट है अपनी इन्फॉर्मेशन के लिए क्योंकि आपने समझा अच्छा है, तो बहुत हद तक और एग्जाम आप पार कर जाओगे। हमारा गोल है एग्जाम को पास करना। हमारा गोल ये नहीं है कि हम इन सब्जेक्ट्स के कोई मास्टर बने, हमारा गोल ये नहीं है। हमारा गोल एग्जाम पास करना है और एग्जाम पास करने के लिए जितना इंपॉर्टेंट हमारे लिए मैटर है उसको हम बार बार पढ़ेंगे, समझेंगे, मैक्सिमम समझेंगे। तो आपको इसको डाइजेस्ट करते हुए चलना है, ये इन्फॉर्मेशन है। तो इंडियन Economy के अंदर 2 लेक्चर्स आ चुके हैं, उसका फीडबैक काफ़ी अच्छा रहा है and I am thankful to you कि आपने एक्टिवली इसको समझा है और फीडबैक लगातार आप दे रहे हैं।
अभी पढ़ते हैं नेशनल इनकम का इशू। एग्जाम enforcement officer का याद रखिए, मैंने आपको एक चीज़ बोली थी, मोटिवेशन नहीं आए तो डर से काम लीजिए। एक तो होता है मोटिवेशन, एक होता है डर। मोटिवेशन आपको पुश करेगा, लेकिन थोड़े टाइम बाद क्या होता है, अपने आप ही ह्यूमन टेंडेंसी है, चीज़ों का प्रेशर दिमाग पे कम होता जाता है, क्योंकि उसका इमीडिएट कोई आपके ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट या रिजल्ट उसका नहीं आ रहा इमीडिएट, क्योंकि लंबी तैयारी है। तो धीरे धीरे आपका दिमाग जो उस चीज़ को हल्का लेने लग जाता है। लेकिन वो फियर आप याद रखिए, सोचिए कि आपका रिजल्ट आने वाला है, वो अपलोड होने वाला है वेबसाइट के ऊपर और आ भी चुका है, किसी ने आपको बताया कि रिजल्ट आ चुका है और आप सर्च करने जा रहे हैं अपना रोल नंबर जो है, तो उस टाइम कैसी कंडीशन होगी। उस टाइम यह आता है कि काश मेरा पेपर बहुत अच्छा हुआ होता और मुझे बस कुछ महीने ही मेहनत करनी थी, कैसे भी मैं ये मेहनत कर लेता या कर लेती तो यहाँ सिलेक्शन वाली लिस्ट में मेरा नाम होता, और बस वहीं तक तो पहुँचना है। इसलिए ये टाइम पूरा यूज़ कीजिए, 24 आवर्स आपको मैक्सिमम अपने यूज़ करने हैं और कैसे भी करके अपना फोकस स्ट्रॉन्ग करना है, अपनी पढ़ाई को प्रोडक्टिव बनाना है। आप 15 घंटे बैठते हैं लेकिन इफेक्टिव पढ़ाई 2 घंटे की हो रही है, उसका कोई मतलब नहीं है। इसका मतलब आप अपने आप को और स्ट्रेस में डाल रहे हैं। आप 10 घंटे बैठिए और 8 घंटे की एक्टिव पढ़ाई कीजिए, वो ज़्यादा बेटर है। ये फेसबुक का ग्रुप है, यहाँ आप मुझे ज्वाइन कर सकते हो, और ये लिंक है टेलीग्राम के ग्रुप का, यहाँ आपको ज्वाइन करना है। और जो मेंबर्स हैं जिन्होंने एनरोल किया है कोर्स में, उनको एक इनवाइट लिंक जो है वो मैसेज कर दी जाएगी। तो आइडिया ऑफ नेशनल इनकम, देखिए income probably the most frequently used term in economics. Income पे ही सब कुछ टिका हुआ है। साइकिल Economy का कैसे चलता है, सबकी इनकम से, उस इनकम से किसी और का प्रॉफिट हो रहा है और उससे फिर वो कुछ और चीज़ें खरीद रहा है, वो किसी की इनकम हो रही है, वहाँ प्रॉफिट हो रहा है। तो ये इनकम का खेल बड़ा बेसिक है। अभी इनकम लेवल को ही और मानकर बहुत बार ग्रोथ की बात की जाती है और बहुत लंबे टाइम से, दशकों से, सेंचुरी से मान लीजिए कि लोगों की वेलबींग का या किसी देश की प्रॉस्पेरिटी का आकलन करते हैं। लेकिन ये कोई आसान बात नहीं होती है पूरे देश की इनकम को निकालना, और खासकर इंडिया जैसे देश के अंदर जहाँ पर अनऑर्गेनाइज सेक्टर इतना बड़ा है, इतनी गरीबी है, वहाँ पर सब लोग जो हैं, कोई ऐसा नहीं है कि सबका डेटा सरकार के पास में है, सबका रजिस्ट्रेशन है कि जिसके पास जितनी इनकम आ रही है उसका सरकार को पता है, ऐसा नहीं है यहाँ पर। इसलिए ऐसे देश में ये बहुत ही मुश्किल टास्क है, लेकिन फिर भी इसके लिए मॉडल्स निकाले गए हैं। अभी देखिए, जब ये इंटरनेशनल लेवल के ऊपर ये बातें बड़ी स्ट्रांग होने लगी, WTO का निर्माण हो गया, उससे पहले जो है कुछ साल पहले ही ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स आई थी। अब आप मुझे बताइए इस इंडेक्स को कौन जारी करता है? बहुत इंपॉर्टेंट इंडेक्स है SDI।
इसके और नए जो है वर्जन्स भी आए हैं, वो भी आप मुझे बताइए। बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। तो जब ये ह्यूमन डेवलपमेंट की बात आने लगी तो ये ह्यूमन डेवलपमेंट कुछ चीज़ों पे डिपेंड करता है कि इंसान की हेल्थ कैसी है, उसका एजुकेशन कैसा है, उसकी इनकम कैसी है, पर कैपिटा इनकम वगैरह के जो फिनोमिनाज हैं बड़े इंपॉर्टेंट है। तो इनकम निकालना बड़ा इंपॉर्टेंट है। एजुकेशन, लाइफ एक्सपेक्टेंसी देखिए दे रखे हैं यहाँ पर, ये जो फैक्टर्स हैं, और उसी के हिसाब से ये भी अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि कितना उस पर एक्सपेंडिचर करना पड़ेगा, इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा सरकारों को जो मैनेज कर रहे हैं उनको, और कैसे रिसोर्सेज को मोबिलाइज करना है। इसलिए इनकम का फिनोमिना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया पिछले लगभग 30 सालों के अंदर। और उनमें नाम आता है जीडीपी का, सबसे ज़्यादा जीडीपी का, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। ग्रॉस मतलब सब कुछ उसमें इंक्लूड किया गया है। ऐसे ही फिर नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट निकालते हैं, नेट है मतलब ग्रॉस में से कुछ हटाया गया है या कुछ जोड़ा भी जा सकता है, दोनों देखेंगे कैसे होता है। और ये है नेशनल प्रोडक्ट, ग्रॉस और नेट वाला। देखिए ये है नेशनल प्रोडक्ट, ये है डोमेस्टिक प्रोडक्ट। ये फिनोमेना अलग अलग क्यों होते हैं, कोई एक मॉडल क्यों नहीं है, इन सब की बात करेंगे। देखिए जो दुनिया सारी है उसमें अर्थव्यवस्थाएं जो है अलग अलग टाइप की होती हैं, लेकिन गोल सबका एक जैसा ही होता है। ह्यूमन डेवलपमेंट होता है, देशों की प्रॉस्पेरिटी होती है, और आपस में इंटरेक्शन बढ़ाना और मेंटेन करना पीस को, और जिसको बोल सकते हैं कि प्रोग्रेस को अल्टीमेटली। लेकिन उन सब के लिए बहुत मैनेजमेंट करना पड़ता है, संघर्ष करना पड़ता है। और जैसा हम ईपीएफओ का एग्जाम दे रहे हैं, अकाउंटिंग बड़ा इंपॉर्टेंट इशू है, तो अकाउंटिंग उसके लिए होती है, Economy का बेसिक बेसिस है वो, तो वो अलग अलग टाइप की हो सकती है। तो ये जो आकलन सारा है ये भी नेशनल इनकम अकाउंटिंग के सब्जेक्ट में ही आता है। तो आपसे पूछ सकते हैं कि जीडीपी का जो कैलकुलेशन है वो किस में आएगा, नेशनल इनकम अकाउंटिंग में आएगा। ठीक है, अभी ये जो फिनोमेना सारे हैं, कोई जीडीपी बताया गया है, एनडीपी बताया गया है, जीएनपी, एनएनपी, इन सबको ही a form of national income बोला गया है। आपसे पूछ लें कि which are a form of the national income, तो ऑल ऑफ the above हो जाएगा। ठीक है, कोई एक यूनिवर्सल ये नहीं दिया गया कॉन्सेप्ट कि यही इनकम का एक पर्टिकुलर पैरामीटर होगा, ऐसा नहीं। A form of national income, क्योंकि सब में कुछ ना कुछ खासियत है, कुछ ना कुछ कमियां हैं, ये होता है, इसलिए हमें सबको डिस्कस करना। बात करेंगे जीडीपी की, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। तो डोमेस्टिक प्रोडक्ट है, इस पे आपको ध्यान देना है। डोमेस्टिक, डोमेस्टिक मतलब आपके देश के अंदर, देश के अंदर का जो प्रोडक्ट है।
अब इसकी डेफिनेशन इसका सही मीनिंग बताती है, value of the all final goods and services produced within the boundary of a nation during 1 year period. हमने अकाउंटिंग के लेक्चर में पढ़ा था कि एक स्टैंडर्ड होता है 1 ईयर पीरियड, बजट भी आता है तो 1 ईयर के लिए आ सकता है, लेकिन ऐसा नहीं कि हम 2 साल का नहीं बना सकते, बना सकते हैं लेकिन मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए एक साल कोई एकदम छोटा पीरियड भी नहीं है और बहुत बड़ा पीरियड भी नहीं है। तो मैनेजमेंट के हिसाब से सबसे बेस्ट एक टाइम जो है वो लगभग ये पीरियड यूनिवर्सली फॉलो होता है। अब देखिए फिस्कल ईयर 1 अप्रैल से 31 मार्च तक का है। हालांकि बजट को पेश करने की तिथि जो है वो पहले चेंज हो चुकी है, 1 फरवरी हो चुकी है, लेकिन जो फिस्कल ईयर है वो क्लोजिंग वगैरह जो होती है अकाउंट्स की वो सब जो है वो 31 मार्च तक अभी हो रहा है। तो इस जीडीपी के अंदर, इस टाइम पीरियड के अंदर एक साल में ये देखा जाता है कि देश के अंदर within the boundary of a nation, मतलब हमारी देश की बाउंड्री के अंदर, हमारी कंपनियां बाहर भी हो सकती हैं, याद रखिए, ठीक है, लेकिन उनकी बात नहीं है, जो हमारी बाउंड्री के अंदर लोकेटेड है फिजिकली, उनका all final goods and services. Final का क्या मतलब है? फाइनल का मतलब ये होता है, जैसे मान लीजिए कि कोई आयरन की माइनिंग हो रही है, ठीक है, लोहे की माइनिंग हो रही है, उसकी भी कुछ वैल्यू है, जो आयरन निकला उसकी वैल्यू है, उसको बेचा जाएगा। लेकिन आपको बोले कि भाई हमें गाड़ी खरीदनी है, तो गाड़ी एक ऐसा प्रोडक्ट है जो बिल्कुल फाइनल आपके सामने है और यूजेबल फॉर्म में है। अब उसकी जगह कोई आपको आयरन की रॉड से उसकी चादर पकड़ा दे, तो वो क्या गाड़ी मान लोगे? नहीं। वो आयरन से क्या बनेगा? उससे स्टील बनेगा, उसमें कार्बन मिलाएंगे स्टील बनेगा। स्टील बनाने के बाद में उसकी चादर बनेगी, कई तरह की रॉड्स बनेंगी, पिलर्स वगैरह सब कुछ उसमें क्रिएट किया जाएगा, उसका जो चैसी है वो बनाया जाएगा, फिर गाड़ी को बनाया जाएगा। तो आयरन क्या हो गया, इसका रॉ मटेरियल हो गया। फिर स्टील बना उससे, स्टील के बाद उसका जो चैसी बना तो वो क्या हो गया, ये इंटरमीडिएट गुड हो गया। इंटरमीडिएट मतलब अभी ये प्रोसेस में है, इस रॉ मटेरियल से इसको बनाया गया है, लेकिन अभी ये फाइनलाइज्ड गुड नहीं बनी है जो हम बनाना चाहते हैं। हम कार बनाना चाहते हैं लेकिन अभी कार बनी नहीं है, तो इंटरमीडिएट गुड है। हो सकता है कोई कंपनी जो है वो चैसी बना के किसी दूसरी कंपनी को बेचे। ऐसा होता है ना कि जैसे कंपनियां इंजन किसी और कंपनी का ले लेती हैं और जो है शॉकअप्स किसी और कंपनी के लेते हैं, फिर अपने उसमें मेन बॉडी के अंदर उसको अटैच करते हैं। तो ऐसा हो सकता है। तो हो सकता है कोई चैसी बेचे कोई कंपनी, लेकिन वो फाइनल गुड तो नहीं है, वो यूजेबल तो नहीं है, लेकिन वो कैसे यूज होगा, वो फाइनल गुड बनाने में यूज होगा। तो वो बीच के फॉर्म में है, अभी इन प्रोसेस है, इंटरमीडिएट गुड है, इंटरमीडिएट। उसके बाद जो है फाइनल कार बनती है। तो कार क्या हो गया, एक फाइनल प्रोडक्ट हो गया। और वैल्यू सबकी है, वैल्यू सबकी है और कार बनने का प्रोसेस चल रहा है और जो जो चीज़ें ऐड हो रही हैं रॉ मटेरियल में कुछ और चीज़ ऐड की गई, फिर वो लास्ट में, फिर वो बीच में इंटरमीडिएट गुड बना तो उसकी वैल्यू बढ़ गई, वैल्यू एडिशन होता गया हर स्टेज पे। उसके बाद कार बन गई फाइनल, तो वो फाइनल प्रोडक्ट है। तो फाइनल प्रोडक्ट्स हैं जो फाइनल गुड्स और सर्विसेज जो हैं वो एक साल में एक कंट्री की बाउंड्री में जितने बनते हैं उसकी टोटल जो वैल्यू है वो जीडीपी कहलाती है। जितना भी प्रोडक्ट है, चाहे एक बिस्कुट का पैकेट बन रहा हो, चाहे कार बन रही हो, चाहे एक मिसाइल बन रही हो, सब चीज़ों का जो वैल्यू है वो निकाला जाता है और वो जीडीपी है उस देश की, क्योंकि वो देश में उसका प्रोडक्शन हो रहा है, वो प्रोडक्ट बन रहा है उस देश के अंदर, मतलब देश ने बनाया उसको, देश के अंदर उसका कुछ रिसोर्स है, उसके बदले में ही तो वो प्रोडक्ट्स बन पाए हैं। ये चीज़ है। किसी ने आयरन की माइनिंग की तो माइनर्स के पास में पैसे थे, उसकी जो है कॉस्ट उन्होंने लगाई, उनके पास कुछ कैपेसिटी थी, फिर उसका इंटरमीडिएट गुड बना, तो रॉ मटेरियल से जिसको चैसी जिसने बनाया उसके पास भी कुछ कैपेसिटी थी, मतलब उसकी कुछ औकात थी, उसने अपना पैसा उसमें लगाया, लास्ट में फाइनल प्रोडक्ट बन गया, फिर उसको बेचा गया। तो इस तरह से हर चीज़ की वैल्यू थी। तो सब सारी वैल्यू कितनी होती है देश की, तो ये लगभग एक एस्टिमेट ऐसा होता है जो ज़्यादा एक्सेप्टेड है। तो जीडीपी हो गया। और इसमें यह आपको याद रखना है फाइनल गुड्स होंगी, सिर्फ गुड्स नहीं बोलेंगे, फाइनल गुड्स बोलेंगे। फाइनल वाली की जो वैल्यू होती है, इस कार की जो वैल्यू होगी उसको गिना जाएगा। इससे पहले इसमें कितना स्टील लगा, कितना कुछ रबड़ लगा, वो सब हम नहीं देखेंगे। फाइनल गुड का वैल्यू कितना है वो देखेंगे। अब वो वैल्यू जो है वो बाद में डिसाइड होगी कि वो फैक्ट्री कॉस्ट होगी या फिर उसकी मार्केट प्राइस होगी, क्योंकि वो डिफरेंट होती है, वो अलग इशू है। लेकिन फाइनल गुड का जो प्राइस है वो इसमें देखा जाएगा। तो ये होता है जीडीपी। अब देखिए इसके अंदर एक यूनिक चीज क्या है कि हो सकता है कुछ प्रोडक्ट इंडिया में बन रहा हो लेकिन वो इंडिया में यूज नहीं होगा, वो कंपनी हो सकता है बाहर की हो, मान लीजिए फ्रांस की कंपनी है, इंडिया में उसका प्लांट है, वो बना रही है, तो वो अपने लिए बनवा रही है और वो उसको ले जाएगी उस सामान को और कहीं और बेचेगी। मान लीजिए इंडिया में बिकेगा भी नहीं, बस यहाँ बन रहा है, तो क्या उसकी वैल्यू इसमें जोड़ेंगे? यस, इसमें जोड़ेंगे, क्योंकि ये हमारी बाउंड्री के अंदर बन रहा है, ठीक है, हमारी बाउंड्री के अंदर प्रोड्यूस हो रहा है, इसलिए हम उसको जोड़ेंगे। यही इसका यूनिक फीचर है। इंडिया की कोई कंपनी है, फ्रांस में वो माल प्रोड्यूस हो रहा है और बिकेगा वो इंडिया में ही, लेकिन उसको हम ऐड नहीं करेंगे जीडीपी में, क्योंकि वो हमारी देश की फिजिकल बाउंड्री के अंदर प्रोड्यूस नहीं हुआ है। ये है जीडीपी का फिनोमेना। और इसमें देखिए इसके कई तरीके से कैलकुलेशन हो सकते हैं, कई तरीके होते हैं। और जैसे नेशनल प्राइवेट कंजम्पशन, कि हर आदमी कितना कंज्यूम करता है, और इंटरेस्टिंग फिनोमेनाज हैं, अलग अलग तरीके से निकालेंगे तो चीज़ का मतलब वही निकलेगा। चाहे आप ये जो जोड़ लगा लो कि भाई उस प्रोडक्ट की कितनी वैल्यू है, कितना कितना सर्विसेज की वैल्यू टोटल कितना होता है, चाहे आप ये निकालो कि कोई उसको खरीदता है तो कितना उसने खर्चा किया, उसको निकाल लो।
कंजम्पशन, दूसरा तरीका हो गया कंजम्पशन, पहला तरीका हो गया प्रोडक्शन। तो दोनों तरीके से एक लगभग सिमिलर वैल्यूज पे पहुंचा जा सकता है, क्योंकि एक चीज के बदले में ही उसकी प्राइस है इस तरह से। तो चाहे प्रोडक्शन ले चाहे कंजम्पशन ले। ऐसे ही इन्वेस्टमेंट को भी ले सकते हैं, गवर्नमेंट स्पेंडिंग को भी ले सकते हैं, ट्रेड बैलेंस को भी ले सकते हैं, एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट्स। कई तरीके से जीडीपी निकाली जा सकती है। The use of the exports minus import factor removes expenditures on imports not produced in a nation. तो अब ये लाइन अलग आ गई। ये क्या बोल रहा है कि एक्सपोर्ट में से अगर इंपोर्ट को घटाएंगे तो क्या होगा, इंपोर्ट्स के ऊपर जो एक्सपेंडिचर होता है वो घट जाएगा। क्योंकि इंपोर्ट क्यों हो रहा है? क्योंकि वो हमारे देश को जरूरत है और वो चीज़ हमारे देश में प्रोड्यूस नहीं हुई है, और जीडीपी में हम वही काउंट कर रहे हैं जो हमारे देश में प्रोड्यूस हुआ है। तो ये लाइन उन क्वेश्चंस के लिए आपके लिए हेल्पफुल होगी जिसमें आपसे ये पूछते हैं कि जीडीपी में कौन सा काउंट होगा। वो पूछेंगे कि हम जो है ऑयल इंपोर्ट करते हैं, ठीक है, और उसका पेट्रोलियम प्रोडक्ट जो है वो हमारे देश के रिफाइनरी में बनता है। हम क्रूड ऑयल इंपोर्ट कर रहे हैं लेकिन उसका पेट्रोलियम प्रोडक्ट जो है वो हमारे देश की बाउंड्री के अंदर प्रोड्यूस हो रहा है। तो वो क्रूड ऑयल जो इंडिया में यूज भी हुआ, ठीक है, तो क्या हम उसको जीडीपी में ऐड करेंगे? हम जीडीपी में जो हमारे देश की बाउंड्री में जो बना है उसको ऐड करेंगे। कुछ चीजें हम इंपोर्ट करते हैं बाहर से, इसका मतलब वो यहां पर प्रोड्यूस नहीं हुई है, तो उन चीजों पर जो खर्चा लगा है उसको हम जीडीपी में काउंट नहीं करेंगे। कुछ चीजें होंगी जो एक्सपोर्ट होंगी इंडिया से, इंडिया से बाहर जाएंगी, इंडिया में नहीं बिकेंगी। इंडिया के अंदर भी ऐसी चीजों का प्रोडक्शन हो सकता है जो बाहर एक्सपोर्ट ही होंगी, इंडिया में बिकेंगी ही नहीं, उनका प्राइस भी हम जीडीपी में ऐड करेंगे। क्यों? क्योंकि वो हमारे देश की बाउंड्री के अंदर प्रोड्यूस हुए हैं, ये कहने का मतलब है। तो कई तरीके से जीडीपी का आकलन हो सकता है, कहने का मतलब ये है। गवर्नमेंट स्पेंडिंग के तरीके से भी हो सकता है, इन्वेस्टमेंट के तरीके से भी हो सकता है, प्राइवेट कंजम्पशन को निकालेंगे तो भी उसका कुछ वैल्यू निकाला जा सकता है। हालांकि हो सकता है सब में कुछ फर्क हो, लेकिन लगभग अमाउंट निकाला जाता है। तो जीडीपी क्या होता है, शुरुआत में जब बजट आता है तो एस्टिमेट्स ही तो आते हैं शुरू में, तो एस्टिमेट्स बड़े इंपॉर्टेंट है। कोई इतने बड़े देश के अंदर कोई ये तो बता नहीं सकता है कि एग्जैक्टली इतना जो है वो प्रोडक्ट हमारे देश में है। चाहे आप कैलकुलेटर लेके जोड़ लो, कोई किसी को ऐसे चैलेंज तो नहीं करता है। तो लगभग अमाउंट बताया जाता है, लेकिन मैनेजमेंट के हिसाब से Economy को सही डायरेक्शन और उसकी डिसीजन मेकिंग के लिए उसको लगभग एक माना जाता है कि ये लगभग इतनी वैल्यू होगी और इसको लेके चलेंगे। इसीलिए कई बार क्या होता है कि ये नंबर्स एब्सोल्यूट नहीं होने के कारण, क्योंकि हो ही नहीं सकते हैं, इम्पॉसिबल है, कई बार क्या होता है कि ये क्रिटिसिज्म आता है कि जो नंबर्स बताए गए हैं वो सही नहीं है या गलत है। तो इसमें देखिए दो चीज़ें हो सकती हैं कि ये सब कुछ फिर डिपेंड किस पे करेगा, सरकारों पे करेगा। इसमें मार्जिन हो गया, कुछ अपने कंजर्वेटिव एस्टिमेट दे सकते हैं, कुछ ज़्यादा एस्टिमेट भी दे सकते हैं, मतलब कम करके भी बता सकते हैं, ज़्यादा भी बता सकते हैं, तो उसको कोई चैलेंज नहीं कर सकता है। ये भी एक इशू होता है और इसका फ़ायदा भी उठाया जा सकता है अगर सरकारें ज़्यादा ईमानदार ना हो तो। ये इतना बड़ा कॉन्सेप्ट है, पॉलिटिकल कॉन्सेप्ट भी ये बन सकता है, क्योंकि एक्चुअल नंबर हो सकता है कुछ बहुत कम हो और उसको बहुत बड़ा दिखाया जा सकता है, क्योंकि कई तरीके से बताया जा सकता है, कोई भी तरीके से उसको रेफरेंस देके साइट कर देंगे। और आजकल तो वैसे ही इंफॉर्मेशन ज़्यादा ले नहीं सकते हो। तो ये होता है कि ये कॉन्सेप्ट बड़ा इंटरेस्टिंग है, इसका यूज भी बहुत शानदार है और उसका मिसयूज भी बहुत बड़ा हो सकता है। इसमें जो कीवर्ड्स हैं, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट और फाइनल, जो मैंने आपको सारे समझा दिए हैं। ग्रॉस का मतलब है टोटल, कि इसमें सब ऐड होगा, क्योंकि इसमें सब कुछ ऐड हो रहा है, जो देश में प्रोड्यूस हुआ सब कुछ ऐड हो रहा है, चाहे वो देश से बाहर जा रहा है चाहे कुछ भी है। डोमेस्टिक है क्योंकि वो हमारी बाउंड्री के अंदर प्रोड्यूस हो रहा है और हमारे देश की खुद की कैपिटल से वो प्रोड्यूस हो रहा है, ये बात है इसकी मेन। वो देश में बिकता है बाहर बिकता है उससे मतलब नहीं है, प्रोड्यूस यहाँ पे हो रहा है। प्रोडक्ट जो मैंने बताया कि फाइनल गुड्स और सर्विसेज हैं, सर्विसेज भी इसमें काउंट होंगी और ये फाइनल है, मैंने बता दिया। समझ में आ गया आपको? ये बहुत आसान है। अब देखिए इसके यूजेस क्या हो सकते हैं जीडीपी के कॉन्सेप्ट के। पर एनम परसेंटेज चेंज जो हो सकता है, ग्रोथ रेट का जो नंबर आता है उसमें होता है। लास्ट ईयर मान लीजिए 100 रुपए थी, इस बार 107 हो गई, तो बोलेंगे 7% का ग्रोथ रेट है। ये भी देखिए गजब की बात है। कई बार क्या होता है, एक नाम सुना होगा आपने बेस ईयर का। बेस ईयर जो है आजकल तो ज्यादा नाम इसका नहीं सुनते, पहले कुछ साल पहले ज्यादा सुनते थे, क्योंकि कॉन्सेप्ट आज भी यूज होता है। बेस ईयर का मतलब क्या हो गया कि अभी का प्रेजेंट का अगर जीडीपी एस्टिमेट की अगर बात करें तो बेस ईयर जो है 2011-12 कर दिया गया, 2015 में हुआ था। अभी इसको चेंज करने की बात भी चल रही है, टाइम के साथ साथ चेंज भी करना चाहिए। इससे पहले 2004-5 था। इसका क्या मतलब है कि इस बेस ईयर के अंदर जो वैल्यू थी किसी आइटम की उस और उस टाइम पर जो भी इन्फ्लेशन लागू हो रहा था उसके हिसाब से सारे प्रोडक्ट्स की वैल्यू निकालते थे, और कई बार उसके कंपैरिजन में ग्रोथ को बताते हैं, एक्सप्लेन करते हैं कि भाई हम इतना आगे आ चुके हैं, इतना चेंज हो चुका है।
और कई बार बताया जाता है कि पिछले साल से कितना चेंज हुआ। तो जो नॉर्मल जो ग्रोथ रेट के आंकड़े आते हैं वो लास्ट ईयर के बेसिस पे आते हैं कि लास्ट ईयर इतना था, वहां से अभी इतना ग्रोथ हो चुका है। तो कई बार देखिए दिक्कत क्या होती है, कई बार स्मार्ट स्टेटमेंट्स दे सकती हैं कई सरकारें। मान लीजिए कोई एक साल आया, बहुत बुरा साल आया और उस देश में मतलब Economy बिल्कुल डूब ही गई और जीडीपी के जो ग्रोथ रेट थे मान लीजिए 7-8 ऐसे चल रहे थे, 7-8% के हिसाब से ग्रोथ रेट चल रही थी। अगले साल में क्या हुआ, 1% की ग्रोथ आई। तो वो जो साल है 2019 मान लीजिए 1% की ग्रोथ रही, 2019 में 1% ग्रोथ रही, उसके अगले साल क्या आया, 6% की ग्रोथ आई। इसका मतलब ये क्या कहेंगे कि हमने बहुत ग्रोथ किया है और हमने 5% का इजाफा कर लिया है ग्रोथ रेट के अंदर। लेकिन कोई बेस ईयर था मान लीजिए, उससे कंपेयर करेंगे तो ये नंबर कोई ज़्यादा बड़ा नहीं है, इसका मतलब ज़्यादा कोई बड़ाई की बात नहीं है ये, लेकिन ये इसके कंपैरिजन में बताया जाता है ग्रोथ का जो परसेंटेज है ग्रोथ रेट का, इसलिए ये बड़ा दिख रहा है क्योंकि पिछले साल 1% का ही ग्रोथ हुआ था। ऐसे ही मान लीजिए इससे पिछले साल 2019 में 10% का ग्रोथ होता और इस बार 9% का हुआ है, तो विपक्ष पार्टी वाले ये कह सकते हैं कि ये तो 1% कम हो गया, लेकिन उसको ओवरऑल देखेंगे तो वो इतना कम नहीं हुआ है एवरेज अगर निकालते हैं तो। ये चीज़ें जो हैं कई तरह से रिलेटिव हो सकती हैं, पिछले साल से रिलेटिव है, इस साल का ग्रोथ रेट बेस ईयर से भी कंपेयर कर सकते हैं कुछ चीज़ों को। तो बेस ईयर का कॉन्सेप्ट भी आगे हम देखेंगे। तो इस जीडीपी के नंबर को इन सब चीज़ों के अंदर भी काम लेते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट इसका यूज यहीं पर है, क्योंकि जीडीपी एक क्वांटिटेटिव कॉन्सेप्ट है। क्वांटिटेटिव मतलब इसमें नंबर्स का ही सारा खेल है, नंबर्स ही बताए जाते हैं, क्वालिटेटिव नहीं बताया जाता है। अब गुड्स प्रोड्यूस तो हो रही हैं, उसका वैल्यू है, लेकिन वो कैसी गुड्स हैं, वो अच्छी हैं बुरी हैं, उसका कोई इसमें मतलब नहीं होता है। तो क्वालिटेटिव एस्पेक्ट के बारे में कुछ भी नहीं बोलता है। कभी भी आपने सुना है कि इस बार जीडीपी जो है वो उसमें जो प्रोडक्ट आया है वो अच्छा नहीं है, इसका मतलब ये बुरी जीडीपी है, अच्छी जीडीपी है, ऐसा नहीं सुनते हम कभी भी, क्योंकि क्वालिटेटिव एस्पेक्ट जो है वो उसमें नहीं काउंट होता है, उसकी बात नहीं होती, सिर्फ क्वांटिटेटिव का कॉन्सेप्ट ये है, उसी एस्पेक्ट की बात होती है, क्योंकि इसमें सिर्फ नंबर्स बताए जाते हैं कि इतना नंबर्स है, इतना वैल्यू है और इतना प्रोडक्ट हो गया और उसका ग्रोथ रेट इतना इस साल का, ऐसे होता है, नंबर्स में ये सब कुछ आता है। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और वर्ल्ड बैंक ये कंपैरेटिव एनालिसिस करने में भी जीडीपी का यूज करते हैं। हालांकि कई बार क्रिटिसिज्म भी आता है कि जीडीपी जो है वो सही पिक्चर नहीं है किसी देश का। अब हमारे देश की अगर बात देखें तो जीडीपी तो बहुत ऊपर जा रहा है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन गरीबी की हालत देखिए, वो तो बहुत बुरी है, वो तो और बुरी होती जा रही है। क्यों? क्योंकि इनइक्वालिटी बढ़ रही है। वो तो सिर्फ नंबर बता रहा है, लेकिन देश के अंदर एक तरफ तो सबसे अमीर लोग हैं, एक तरफ जो है लोगों के पास में खाना ही नहीं है। तो क्या ये सही डेवलपमेंट है? नहीं, ये सही डेवलपमेंट नहीं है। इसलिए जीडीपी का बहुत क्रिटिसिज्म भी होता है, इसलिए जीडीपी क्वालिटेटिव एस्पेक्ट की बात नहीं करता है। ये इसका एक नेगेटिव पॉइंट है और ये आप एग्जाम में आराम से रिकॉग्नाइज कर सकते हो अगर क्वेश्चन पूछते हैं तो। अगला आता है नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट। ग्रॉस में हमने देखा सब हमने जोड़ लिया जो डोमेस्टिकली प्रोड्यूस हुआ है, बाउंड्री के अंदर जो प्रोड्यूस हुआ है। अब निकालेंगे नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट। ये बहुत सिंपल है। देखिए क्या होता है कि देश में जो भी चीजें हैं, एसेट्स हैं, कुछ हैं जो भी, जैसे मशीनरी है, कोई मशीन है, या फिर मान लीजिए ट्रक चलते हैं देश में। अब ट्रक जो है चलते हैं तो उनमें कुछ कमी भी आएगी हर साल, उसका कुछ पार्ट्स घिसेंगे, उसकी वैल्यू कम होगी। अभी 20 लाख का ट्रक है तो एक साल बाद जो है वो 17 लाख का ही बचेगा लगभग, मान लीजिए अंदाजे से मान सकते हैं। तो हर साल क्या हो रहा है, उसमें डेप्रीशिएशन हो रहा है, उसकी प्राइस के अंदर कमी आ रही है, उसकी वैल्यू के अंदर कमी आ रही है, डेप्रीशिएशन हो रहा है। लेकिन ये डेप्रीशिएशन निकालें कैसे, ये भी एक इश्यू होता है बड़ा, क्योंकि ट्रक चल रहा है, अच्छा खासा चल रहा है, लेकिन फिर भी हर साल उसमें कुछ कमी होती है। इंश्योरेंस वाले क्या करते हैं, गाड़ियों के अंदर 10% वैल्यू उसकी कम कर देते हैं हर साल। जो भी आज इस साल वैल्यू है उससे अगले साल उससे 10% गिर जाएगी। नॉर्मली ऐसा होता है। जो ट्रक चलते हैं, हैवी व्हीकल्स होते हैं, उसके अंदर कई बार ज़्यादा भी होता है, 20, 30, 40% भी होता है एक साल में डेप्रीशिएशन। तो डेप्रीशिएशन अपना देश अपने हिसाब से मैनेज करता है। अब उस डेप्रीशिएशन को अगर एडजस्ट करेंगे जीडीपी में तो नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट आएगा। इस बार आपके जीडीपी के आंकड़े आए, लेकिन पिछले साल से जो चीज़ों में डेप्रीशिएशन हुआ है उसको फिर हम उसके अंदर से निकाल देंगे कि कोई चीज़ की वैल्यू मान लीजिए जीडीपी में जब जोड़ी जा रही थी तो एक चीज़ जुड़ी और चीज़ों में, उस चीज़ की वैल्यू 100 रुपये थी, लेकिन जब एनडीपी निकालेंगे तो फिर क्या होगा, -20 करना पड़ेगा, क्योंकि ये डेप्रीशिएशन भी हो चुका है, इसलिए नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट आएगा। तो ये नेट फॉर्म ऑफ जीडीपी है। नेट क्या होता है, जाली होती है एक तरह से, मतलब समझाने के लिए बता रहा हूँ, एक्चुअल में ऐसा नहीं है। नेट जाली होती है, तो जाली में से उसको निकालेंगे तो डेप्रीशिएशन अलग हो जाएगा, मतलब कुछ वैल्यू अलग हो जाएगी और बाकी जो बचा वो नेट प्रोडक्ट हो गया। तो नेट फॉर्म ऑफ जीडीपी हो गया। इंडिया में ये जो डेप्रीशिएशन जो है वो जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स और इंडस्ट्री जो होती है वो डिसाइड करती है। तो हर देश में कोई ना कोई डिसाइड करता है, कोई डिपार्टमेंट होता है, कोई मिनिस्ट्री होती है। हमारे देश में ये डिसाइड करता है। पूछ सकते हैं आपसे कि जो रेट्स जो होती है डेप्रीशिएशन की वो कौन डिसाइड करता है, ठीक है, ये चीज़ है। और देखिए इसका भी बड़ा इंपॉर्टेंट यूज होता है डेप्रीशिएशन का भी। कैसे? जैसे क्या होता है, ट्रक के ऊपर मान लीजिए 20% का डेप्रीशिएशन है हर साल, तो हर साल उसकी वैल्यू 20% गिर जाएगी।
तो क्या होगा, उसके जब इंश्योरेंस कोई करेगी, कंपनियां करेंगी, तो हर साल उसकी 20% वैल्यू गिरती जाएगी, उसके हिसाब से वो उसका प्रीमियम चार्ज करेंगे। अब क्या होता है, कई बार ये ज़रूरी भी हो जाता है और कई बार एक तरह से ये सेटिंग बाजी में मान लीजिए ऐसा होता है कि इंश्योरेंस कंपनीज जो है कुछ करप्ट नेताओं से सेटिंग कर लें और वो कहेंगे भाई 20 नहीं इसको 40 करो, और 40% करते ही क्या हो गया कि हर साल 40% उसकी वैल्यू गिर जाएगी, जबकि एक्चुअल में 40% ट्रक में कमी नहीं आ रही है, लेकिन 40% कर देंगे। उससे क्या होगा कि एक तो उनको हर साल प्रीमियम कम तो देना पड़ेगा, लेकिन क्या होगा, इंश्योरेंस कंपनियों के ऊपर जो ऑब्लिगेशन आता है वो भी कम हो जाएगा। कल को एक्सीडेंट होता है तो उनको कम पैसा देना पड़ेगा, जबकि एक्चुअल में ट्रक की वैल्यू इतनी नहीं गिरी है, लेकिन वो कम ही देंगे। और दूसरी बड़ी बात, जल्दी डेप्रिसिएशन होगा, ज़्यादा बड़ा डेप्रिसिएशन होगा तो नया ट्रक भी जल्दी खरीदना पड़ेगा, क्योंकि उनके हिसाब से क्या हो गया, उनके हिसाब से हर साल 40% उसकी लाइफ कम हो रही है, तो जल्दी लाइफ खत्म भी हो जाएगी। हो सकता है एक्चुअल में नहीं हो लेकिन जल्दी खत्म भी हो जाएगी। तो कई बार इसको पॉलिटिकली यूज भी करते हैं, ये भी होता है डेप्रिसिएशन। तो डेप्रिसिएशन बड़ा ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, बहुत वाइड कॉन्सेप्ट है। देखिए हम बहुत सारगर्भित बातें कर रहे हैं, जबकि इनके ऊपर पूरा 5-5 दिन के डिस्कशन हो सकते हैं। इतना डायनामिक टॉपिक Economy होता है, और डेप्रिसिएशन, जीडीपी, ये बड़े बड़ी बातें होती हैं और बहुत कुछ इसमें आगे डिस्कस हो सकता है। तो आप ये मत सोचिए कि हमने कुछ छोड़ा है, हमने हर चीज़ को जितना हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वो हम पढ़ रहे हैं। तो इसको एक और नाम से जानते हैं, वो क्या होता है, वेयर एंड टीयर। आप कपड़े पहनते हो तो कुछ टाइम बाद, 1 साल 2 साल बाद कोई कपड़ा घिसता भी है, फटता भी है, यही डेप्रिसिएशन है, इसलिए इसको वेयर एंड टीयर बोलते हैं। ऐसे ही देखिए करेंसी की अगर बात करें तो उसमें भी ऐसा हो सकता है, उसकी भी तो वैल्यू गिर सकती है, हालांकि बढ़ भी सकती है। उस तरह के डेप्रिसिएशन का इशू नहीं होता मनी के अंदर। जैसे कोई ट्रक है वो तो खराब ही होता जाएगा, उसकी तो लाइफ कम ही होती जाएगी, लेकिन करेंसी का जरूरी नहीं है कि लाइफ कम हो, बढ़ भी सकती है। मतलब उसकी वैल्यू जो है वो जरूरी नहीं है कि गिरे, बढ़ भी सकती है। लेकिन नॉर्मली इंडिया के अंदर यही ट्रेंड देखा गया है कि उसकी वैल्यू गिरती ही है। 1947 में बोलते हैं $1 के बराबर 1 रुपया था, लेकिन आज उसकी वैल्यू गिरती ही जा रही है, ऐसा देखा गया है। तो जब ये फ्लोटिंग रेट जो सिस्टम होता है, जो कि 70s के बाद पॉपुलर हुआ, फ्लोटिंग रेट सिस्टम क्या होता है कि कुछ एक्सेप्टेड करेंसीज है दुनिया की जो मजबूत है, जैसे कि डॉलर है, ठीक है, जापानीज येन है, रेनमिनबी जो चाइना का है वो है। ये जो इंपॉर्टेंट करेंसीज हैं इनका एक बास्केट है, IMF का बास्केट है, वो वेल एक्सेप्टेड करेंसीज हैं क्योंकि वो मजबूत देश हैं, ज़्यादा एक्सपोर्ट करते हैं, तो उनकी जो करेंसी है उसका काफ़ी नीड पड़ता है देशों को। तो उनके अगेंस्ट में देशों की करेंसी जो है उनकी वैल्यू ऊपर नीचे होती रहती है, रोज ऊपर नीचे होती है, दिन में कई बार होती है। आपने सुना होगा कि आज डॉलर इतने पे बंद हुआ, सुबह इतना पे खुला था, शाम को इतने पे बंद हुआ। तो इस तरह से उसकी रुपए की वैल्यू जो है वो ऊपर नीचे होती है। तो उसमें एप्रिसिएशन भी होता है, डेप्रिसिएशन भी होता है। मान लीजिए $1 के अंदर और 60 रुपए आ रहे हैं, अगले दिन $1 के ऊपर और 62 रुपये आ रहे हैं, तो क्या हो गया, उसकी वैल्यू गिर गई ना, तो ये क्या हो गया, डेप्रीशिएशन हो गया। इस डॉलर के अगेंस्ट में डेप्रीशिएशन हो गया। और ये ऑटोमेटिक हो रहा है, अपने आप हो रहा है, मार्केट फोर्सेस से हो रहा है इंटरनेशनली, कि आज डॉलर की जरूरत हमें ज़्यादा पड़ गई इंडिया को, इसलिए उसकी डॉलर की कीमत बढ़ गई। आप कोई इंसान इंपॉर्टेंट है उसको आप अपना घर बुलाना चाहोगे, जितना उसको कॉल करोगे आप हमारे यहाँ पे नहीं आते, आप हमारे यहाँ पे नहीं आते, तो आदमी उतना ही घमंडी होता है, उसकी वैल्यू बढ़ जाती है। तो वैसे ही आपको डॉलर ज़्यादा चाहिए, आपने अमेरिका से चीज़ें ज़्यादा जो हैं इंपोर्ट की हैं तो आपको पेमेंट डॉलर में करना है, या फिर कहीं से भी दुनिया में आपने चीज़ें ज़्यादा खरीदी हैं तो आपको डॉलर में पेमेंट करते हैं नॉर्मली, तो डॉलर की ज़रूरत ज़्यादा पड़ रही है, ज़्यादा पड़ रही है तो क्या हो गया, डॉलर चौड़ा हो जाएगा, डॉलर की वैल्यू बढ़ जाएगी और रुपए की वैल्यू गिर जाएगी। पहले $1 60 रुपये में आ जाता था, अब $1 62 रुपये में आ रहा है, मतलब कि रुपए की वैल्यू गिर गई, रुपए में डेप्रिसिएशन हो गया। ये कॉन्सेप्ट है। एक होता है डीवैल्यूएशन। डीवैल्यूएशन होता है खुद से अपनी वैल्यू गिरा देना, खुद से ही अपनी वैल्यू गिरा देना। ये बड़ा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है, इसको हम आगे देखेंगे कि खुद से वैल्यू क्यों गिराता है कोई देश। जैसे चाइना ने गिराई अपनी वैल्यू, अपनी करेंसी की वैल्यू गिरा दी, क्यों? क्योंकि वो एक्सपोर्टर्स को बहुत फायदा कराता है। अब आप दिमाग लगाइए कैसे पेमेंट जो होते हैं, इसका मैं आपको हिंट दे देता हूं कि जब आप कोई चीज खरीदते हो तो इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड करेंसी में पेमेंट होता है, जैसे डॉलर में पेमेंट होता है। लेकिन अब जब आपकी चीज कोई खरीद रहा है तो वो आपको पेमेंट करेगा तो डॉलर में भी कर सकता है, और हो सकता है कि आपकी चीज ज्यादा बिक रही हो तो आपके देश की करेंसी में भी पेमेंट करे, ऐसा भी हो सकता है। और अधिकतर केस में डॉलर में ही पेमेंट होता है। तो एक्सपोर्टर्स को और रुपए की गिरी हुई वैल्यू कैसे फायदा करती है वो आप सोचिए, इसको हम आगे लेसन्स में डिस्कस करेंगे, बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। तो यहां पर हम बात कर रहे थे डेप्रिसिएशन की, तो मनी भी डेप्रिशिएट होती है, तो ये जब बात डेप्रिसिएशन की आती है तब ये चीज डिस्कस होती है। तो इन दी एंड हम मेन जो टॉपिक पढ़ रहे थे वो एनडीपी था, नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट। इसका मतलब क्या हुआ कि जीडीपी के अंदर से जब डेप्रिसिएशन को घटाएंगे तो नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट हमारे हाथ में आएगा। ये आपको समझना है, सिंपल कॉन्सेप्ट है। इसमें हमने और भी चीज़ें समझ ली हैं कि डेप्रिसिएशन क्या होता है, वेयर एंड टीयर कैसे लागू होता है और उसका क्या फिनोमेना है। आगे भी ये डिस्कस होता रहेगा अलग अलग टॉपिक्स में। एक और कॉन्सेप्ट है, क्या डेप्रिसिएशन को जीरो किया जा सकता है? क्या ये आइडियल केस फॉलो हो सकता है? नहीं, नहीं हो सकता है, जीरो नहीं हो सकता है। कोई भी चीज़ को ऐसे का ऐसा इंटैक्ट हम रख पाएं ऐसा तो कभी होता ही नहीं है। इवन हम तो कुछ एटम्स को भी नहीं रख पाते हैं, उसमें रेडिएशन निकलता ही रहता है। हो सकता है उसमें 10,000 साल लगे, लेकिन 10,000 साल बाद तो वो खत्म हो ही जाएगा। तो एकदम वैसे का वैसा यूनिवर्स में कुछ भी नहीं रहता है। इसलिए डेप्रिसिएशन जो है उसकी वैल्यू कभी जीरो नहीं की जा सकती है, लेकिन कम जरूर की जा सकती है। अब मान लीजिए इंजन चलता है, उसके अंदर पार्ट्स चलते हैं। अब उसमें अगर ऑयलिंग ना हो, उसमें ग्रीस ना हो, उसके अंदर सही जो लुब्रिकेंट ना हो, तो उसके पार्ट्स आपस में घिसेंगे और जल्दी खराब होंगे। उसमें अगर आप लुब्रिकेंट लगा दोगे तो वो एक दूसरे को सरफेस को टच कम करेंगे और ऑयल के ऊपर फिसलते रहेंगे, तो वो घिसेंगे कम। तो लुब्रिकेंट से क्या हो गया, इंजन का डेप्रिसिएशन आपने कम कर दिया। ये तरीका है। तो आपसे पूछ लेंगे डेप्रिसिएशन के तरीके कौन कौन से हो सकते हैं, तो बॉल बियरिंग, लुब्रिकेंट, हाँ लुब्रिकेंट हो सकता है, बॉल बियरिंग हो सकता है। बॉल बियरिंग कैसे, आप एक टेबल लो और फर्श के ऊपर आप उसको, ठीक है, आप उसके ऊपर जोर लगाओ, आप उसको घीसो, ठीक, कोई आदमी ऐसे जोर लगा रहा है तो क्या होगा, अगर इसके बीच में टेबल और फर्श के बीच में कुछ भी नहीं है तो बहुत जोर आएगा, और जोर लगाओगे तो क्या होगा, वो खिसक तो जाएगी लेकिन फर्श और उसके बीच में बहुत स्ट्रगल होगा, रेजिस्टेंस होगा और उसकी सरफेस जो है वो घिसेगी टेबल की। तो ये इससे क्या हो गया, इसकी वैल्यू गिरेगी क्योंकि इसमें घिस रही है इसकी सरफेस। अब इसके नीचे आप बॉल्स लगा दो, टायर लगा दो, ऐसा ही कुछ और चीज के अंदर आप बॉल लगा सकते हो। फिर आप एक सरफेस पे दूसरे पे घुमाओगे तो उससे क्या होगा, उसकी घिसाई कम होगी, वो कम घिसेगा, बॉल के ऊपर वो घूम जाएगा आराम से। तो बॉल बियरिंग भी क्या हो गया, उसकी लाइफ को बढ़ाने का तरीका हो गया, डेप्रिसिएशन को कम करने का तरीका हो गया। तो ये डेप्रिसिएशन को हम कम कर सकते हैं, ये हमारा इन्वेंशन के थ्रू हो सकता है, साइंटिफिक तरीके से हम ऐसे तरीके खोज सकते हैं कि वो कम हो, मिनिमाइज हो, लेकिन उसको जीरो नहीं कर सकते हैं। एनडीपी के यूजेस जो हैं वो यहाँ पर दे रखे हैं। मेनली तो ये डोमेस्टिक यूज के लिए होता है, क्योंकि क्यों होता है ऐसा पूछ लेंगे आपसे कि एनडीपी को डोमेस्टिक यूज के लिए ही ज़्यादा यूज करते हैं क्यों? क्योंकि हमने एनडीपी को निकाला कैसे, एनडीपी को निकाला जीडीपी माइनस डेप्रिसिएशन। अब डेप्रिसिएशन की रेट अलग अलग होती है, हो सकता है अमेरिका में हैवी व्हीकल्स के ऊपर 15% का डेप्रिसिएशन लगाए अमेरिका, ठीक है। अमेरिका की ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री जो है उसको इतनी दरकार नहीं है कि वो नए नए ट्रक जो है वो हर 3 साल में बेचे, इसलिए वो कम रखेंगे। मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए, मान लीजिए कोई देश के अंदर जो है ट्रक बेचने वाली कंपनी है, सरकार से बोलें कि भैया आप डेप्रिसिएशन की रेट बढ़ाओ, हमारी तो सेल ही नहीं हो रही है, तो वहां पर 30% हो उसकी डेप्रिसिएशन की वैल्यू। तो हर देश में अलग अलग होती है, इसका मतलब हर देश में एनडीपी जो है वो रिलेटिवली अलग निकलेगा। जीडीपी उनकी एक तरीके से मान लीजिए निकल रही हो सबकी, लेकिन एनडीपी अलग निकलेगा क्योंकि डेप्रिसिएशन का रेट जो है वो अलग अलग होता है। कोशिश यही होती है कि एक जैसा रखा जाए, लेकिन देशों में यह चीज़ पॉसिबल नहीं है। हर देश की कंडीशन अलग है, हर देश अलग इकोनॉमिक स्टेज में है, तो अलग अलग डेप्रिसिएशन की रेट्स होती हैं, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट बात है। कंपैरेटिव इकोनॉमिक्स में इसीलिए इसको यूज नहीं करते हैं, यही सबसे बड़ा रीजन है डिफरेंट रेट्स ऑफ डेप्रिसिएशन, ठीक है। ये एग्जाम्पल यहां पर दे रखा जो मैंने समझाया आपको।
और डेप्रिसिएशन इतना वाइड कॉन्सेप्ट है कि इसको इकोनॉमिक पॉलिसी मेकिंग का भी एक टूल ये होता है। तो ये मैंने आपको समझाया कैसे ये चीज़ होती है। अब बात करते हैं जीएनपी, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। अब देशभक्ति की बात आ गई, नेशनल प्रोडक्ट। तो देशभक्त देश में भी होते हैं, देश से बाहर जो लोग रहते हैं देश के, वो भी देशभक्त होते हैं, उनको भी अपने देश से प्यार होता है। तो वैसा ही कॉन्सेप्ट मान लीजिए, इसमें क्या होता है कि जो बाहर से जो लोग रह रहे हैं वो भी हमारे देश की Economy में कुछ जोड़ते हैं। जैसे पैसे, कोई यहाँ से आदमी बाहर जाता है, गल्फ कंट्रीज में जाता है और वहाँ पर कमाता है। हालांकि कंट्रोवर्सी कई सारी आ रही हैं, हम उनको नाराज भी कर रहे हैं, लेकिन एक्चुअल में क्या है, प्रैक्टिकली क्या है, यहाँ से बहुत सारे घरों में एक एक आदमी गल्फ में काम करता है और वो अपने पैसे जो है वो अपने घर चलाने के लिए यहाँ पर भेजता है, तो वो इनकम फ्रॉम अब्रॉड है, ठीक है, वो रेमिटेंसेस का हिस्सा है, तो वो हमारे देश के अंदर काउंट होना चाहिए, क्योंकि वो हमारा देश का ही तो हुआ, हमारे देश का आदमी है, वो कमा रहा है, कमा कहीं भी रहा हो लेकिन वो भेज इंडिया में रहा है, तो वो नेशनल प्रोडक्ट में आएगा, वो डोमेस्टिक प्रोडक्ट में नहीं आएगा, वो नेशनल प्रोडक्ट में आएगा, क्योंकि वो डोमेस्टिक बाउंड्री के बाहर भी बाहर प्रोड्यूस हो रहा है, लेकिन वो आ इंडिया में रहा है, तो वो चीज जीएनपी में काउंट होगी। लेकिन कुछ प्रोडक्ट हैं जो बाहर की, जैसे मान लीजिए कंपनी है कोई और इंडिया में प्रोड्यूस कर रही है, बेच उसको बाहर रही है, तो वो चीज जीएनपी में काउंट नहीं होगी, वो जीडीपी में काउंट होगी, जीएनपी में काउंट नहीं होगी, क्योंकि वो हमारे देश का नेशनल प्रोडक्ट नहीं है, वो डोमेस्टिक है लेकिन नेशनल नहीं है। ऐसे ही कोई एमएनसी है, उसमें 5 लोग जो है इटली के आ गए, वो यहाँ पर काम करते हैं, उनको सैलरी मिलती है, लेकिन वो तो अपना पैसा बाहर भेजेंगे, इटली भेजेंगे, तो वो जीडीपी में काउंट होगा लेकिन जीएनपी में काउंट नहीं होगा। ये याद रखिए, यही फर्क है। तो GNP is the GDP of a country added with its income from abroad. अब ये इनकम फ्रॉम अब्रोड को ऐड करेंगे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जो भी आ रहा है उसको ऐड ही करेंगे। हो सकता है कि देश के अंदर ऐसी स्थिति हो कि इंडिया के लोग जो बाहर जाके कमा रहे हैं और अपनी तनख्वाह इंडिया भेज रहे हैं, उनका नंबर कम हो और उनका नंबर ज़्यादा हो जो बाहर के हैं और इंडिया में रहते हैं और सैलरी लेते हैं और अपने देश में भेजते हैं। इसका मतलब इनकम बाहर ज़्यादा जा रही है, पैसा बाहर ज़्यादा जा रहा है, बाहर के लोग यहाँ पर ज़्यादा कमा रहे हैं और वो अपने घर भेज रहे हैं, तो उनका नंबर ज़्यादा हो गया, और जो इंडिया पैसा भेज रहे हैं इंडिया के लोग, उनका पैसा कम हो गया। तो अल्टीमेटली क्या होगा, एडिशन की जगह घटाना पड़ जाएगा इनकम फ्रॉम अब्रॉड को। तो इनकम फ्रॉम अब्रॉड जो है पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है। तो ये ट्रांस बाउंड्री इकोनॉमिक एक्टिविटीज जो हैं वो इसमें इंपॉर्टेंट होती हैं। पूछ लेंगे आपसे कि जीडीपी से जीएनपी कैसे डिफरेंट है, तो क्वेश्चन आ जाएगा मार्केट रेट्स में डिफरेंस, ये कुछ, ये फलाना, एक कॉन्सेप्ट आए, एक जो ऑप्शन में आएगा ट्रांस बाउंड्री इकोनॉमिक एक्टिविटीज, तो ये इसका एक रिलेटिव कॉन्सेप्ट है, तो ये आप टिक कर दोगे। इनकम फ्रॉम अब्रॉड कॉन्सेप्ट भी अगर उसमें है तो वो भी टिक कर दोगे आप। ऐसे देखिए कैसे। जीएनपी के लिए पहली बात करनी होती है प्राइवेट रेमिटेंसेस की। जो मैंने आपको अभी सैलरी वाला बात बताई, ये प्राइवेट रेमिटेंसेस में आएगा कि net outcome of the money which inflows and outflows on account of the private transfers by Indian nationals working outside of India and foreign nationals working in India. वही बात होगी जो मैंने आपको बताई कि जो फॉरेन नेशनल्स इंडिया में रह रहे हैं वो अपनी सैलरी से पैसा अपने देश में भेजेंगे, और इंडियंस जो किसी फॉरेन देश में रह रहे हैं वो अपना पैसा वहां से यहां भेजेंगे। तो इस तरह से आउटफ्लो और इनफ्लो हुआ, तो इसका नेट निकाला जाएगा कि इंडिया के लिए पॉजिटिव में रह रहा है, इंडिया में पैसा ज़्यादा आ रहा है या जा रहा है, वो देखा जाएगा। ये प्राइवेट रेमिटेंसेस की बात है, ठीक है। और ये क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं इस बार, क्योंकि गल्फ का इशू चल रहा है और कुछ बेवकूफ़ियां हुई हैं पिछले दिनों, उसके कारण ये चीज़ आ सकती है। इंडिया हाईएस्ट रेसिपिएंट है प्राइवेट रेमिटेंसेस का। पहले चाइना था कुछ साल पहले, लेकिन इंडिया ने इसमें तगड़ी ग्रोथ की और इंडिया के लोग काफ़ी मेहनती हैं, बाहर से खूब पैसा कमा के उन्होंने ये चीज़ प्रूव करके दिखाई और इंडिया को हाईएस्ट प्राइवेट रेमिटेंसेस जो हैं वो मिल रहे हैं अभी। तो ये बात है, और यहीं पर वो चोट हो सकती है, ठीक है, जो इशू चल रहे हैं कुछ रिसेंटली। तो 72 बिलियन डॉलर 2015 में ये हमारा प्रोजेक्टेड था और ये हाईएस्ट था उस साल का। चाइना का 64 ही था 15 में। तो यहाँ पर इस साल हमने जीत हासिल की थी, क्योंकि हमारे देश के वर्कर्स जो हैं, जो यहाँ के हैं, जो बाहर जाके कमाते हैं, बड़े मेहनती हैं, उन्होंने ये कारनामा देश के हित में किया। अब वो किसी भी धर्म के हों, लेकिन ये हमारे देश की ग्रोथ में गिना जाएगा। और ये इशू, और अधिकतर जो इनकम आती है वो गल्फ कंट्रीज से ही आती है, याद रखिए। अगली बात करेंगे हम इंटरेस्ट ऑन एक्सटर्नल लोन्स। हमारा देश जो है कोई सबसे अमीर देश नहीं है, बहुत बार हमें लोन लेने पड़ते हैं। जब लोन लेंगे तो उसका इंटरेस्ट भी चुकाना पड़ेगा। कुछ हम लोन देते भी हैं कोई अपने से गरीब देशों को, उससे हम इंटरेस्ट कमाएंगे भी, फिर उसका भी हम इंटरेस्ट का भी नेट देखेंगे कि हमें चुकाना ज़्यादा पड़ रहा है अल्टीमेटली या हम गेन ज़्यादा कर रहे हैं। तो कुछ इनफ्लो होगा, कुछ आउटफ्लो होगा। जो हमने बोरो किया है उस पर तो इंटरेस्ट हमें चुकाना पड़ेगा, वो आउटफ्लो हुआ, और जो हमने किसी को लोन दिया है तो उस पर इंटरेस्ट हम कमाएंगे, तो वो इनफ्लो हुआ। तो उसका हम हमेशा नेट निकालते हैं। तो इंडिया अभी तक नेट बोरोवर ही रहा है, अधिकतर हमने पैसा मांगा ही है बड़ी ऑर्गेनाइजेशन से, बड़े देशों से। तो इस तरह से नेट बोरोवर ही इंडिया रहा है। तो ये एक इश्यू है, तो इसको हमें घटाना पड़ेगा उसमें से। एक्सटर्नल ग्रांट्स, ये क्या होती हैं?
कुछ इंडिया देता है ग्रांट्स के रूप में, कुछ इंडिया लेता है। और पहले इंडिया बहुत कम ग्रांट्स दे पाता था, अभी इंडिया ज़्यादा ग्रांट्स दे पाता है क्योंकि इंडिया ने काफ़ी अच्छी ग्रोथ की है। तो कई बार ये भी होता है कि लोन और ग्रांट का मिक्स भी होता है, लोन पे इंटरेस्ट चुकाना पड़ता है, ग्रांट्स पे नहीं चुकाना पड़ता है। तो यूएन की जैसे बॉडीज हैं, यूएनडीपी वगैरह, उससे हमें मिलता भी है इस तरह से, कुछ ग्रांट के रूप में मिलता है और कुछ हमें लोन के रूप में मिलता है, सॉफ्ट लोन के रूप में मिलता है, और कुछ हम देते भी हैं इसी तरह से मिक्सचर के रूप में। तो इस तरह से आउटफ्लोज हमारे बड़े हैं पिछले कुछ सालों में। ये ट्रेंड आपसे पूछ सकते हैं, क्या ये ट्रेंड सही है कि आउटफ्लोज पिछले कुछ सालों में इंडिया से बढ़ गए हैं और इनफ्लोज कम हो गए हैं, इंटरेस्ट और ग्रांट्स की बात करें तो ऐसा हुआ है। ठीक है, ये चीज़ है। और डिप्लोमेसी में और इकोनॉमिक्स में ये चीज़ें बहुत रोल अदा करती हैं। तो इसकी भी बात जो है, ये भी एक फैक्टर होता है जीएनपी काउंट करने के अंदर। तो इन तीनों कंपोनेंट के अंदर अल्टीमेटली बैलेंस देखा जाता है कि नेट क्या आ रहा है, नेट इनकम जो है उसका क्या हाल है, लोन्स, इंटरेस्ट और ये जो रेमिटेंसेस प्राइवेट जो आते हैं, इनका देखेंगे कि नेट इंडिया गेनर है पैसों का या फिर वो पेमेंट ज़्यादा कर रहा है। तो इस तरह से ओवरऑल देखते हैं तो इंडिया जो है लगभग आउटफ्लोज ज़्यादा होते हैं, तो इंडिया की इनकम नहीं, उल्टा चुकाना पड़ता है इंडिया को। इसलिए ये जो इनकम का जो कॉन्सेप्ट है अभी तक का ऐसा रहा है कि इंडिया को माइनस ही करना पड़ता है इसमें। यहाँ पर ये इंडिया के केस में अभी तक ये लोअर ही रहा है जीएनपी हमेशा, क्योंकि जीडीपी से इनकम फ्रॉम अब्रॉड जो है वो घटानी पड़ती है हमें, हम पेमेंट ज़्यादा कर रहे हैं, ये भी एक चीज़ है। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, क्योंकि लोन्स वगैरह जो हम लेते हैं उसका इंटरेस्ट हमें काफ़ी चुकाना पड़ता है, बहुत बड़ा हिस्सा इंटरेस्ट में जाता है, इसलिए नेट जो है हम चुका ही रहे हैं पैसा, इसलिए जीडीपी में से हमेशा घटता ही है इनकम फ्रॉम अब्रॉड का कॉन्सेप्ट, इसलिए ये जीडीपी से लोअर ही रहता है इंडिया का जीएनपी, ये एक ट्रेंड है। तो अल्टीमेटली हमारे पास में क्या आ गया, और एग्जैक्ट अमाउंट आ गया जो नेशनल है। जीडीपी सबसे ज़्यादा यूज होता है, वो कॉन्सेप्ट हमने समझ लिया, लेकिन अगर कोई ऐसे पूछने लग जाए कि नेशनली क्या हाल है आपकी Economy का, तो जीएनपी ज़्यादा अप्रोप्रिएट हो गया कि इसमें से वो भी पैसा एडजस्ट हो गया। अब वो घटता है जुड़ता है वो अलग इशू है, अधिकतर घटता ही है इनकम फ्रॉम अब्रॉड वाला। तो देश में पैसा कितना बच रहा है। अब इसमें भी अगर डेप्रिसिएशन लगा दे तो हमारे पास में क्या आ जाएगा, एनएनपी। उससे पहले हम जीएनपी के डिफरेंट यूजेस देखते हैं। देखिए जीएनपी को यूज करता है आईएमएफ पीपीपी निकालने के लिए, परचेजिंग पावर पैरिटी। ये क्या इशू है purchasing power parity? Purchasing power क्या होती है? मान लीजिए इंडिया में 50 रुपए के अंदर 1 किलो एप्पल आता है, सेब आता है, ठीक है, एप्पल वाला फोन नहीं, 50 रुपए में 1 किलो एप्पल आ जाता है मान लीजिए, आता नहीं है वैसे, 100 में 100 से ऊपर ही आता है, लेकिन मान लो 50 में आता है। $1 की कीमत है इंडिया में 70 रुपये मान लीजिए अभी लगभग, और अमेरिका में 1 केजी एप्पल के लगते हैं $1। वही एप्पल है, मान लो क्वालिटी का हम यहाँ पर चीज़ की बात नहीं करेंगे, मान लीजिए सेम एप्पल है, इंडिया में 50 में आ रहा है, अमेरिका में $1 में आ रहा है। अब उसकी वैल्यू के हिसाब से देखेंगे तो इसका मतलब क्या है, अगर रुपीस के टर्म्स में देखें तो हम तो 50 रुपये ही चुका रहे हैं 1 किलो के, अमेरिकन कितने रुपए चुका रहे हैं, 70 रुपये, क्योंकि वो $1 में खरीद रहे हैं और $1 70 रुपये के बराबर है। इसका मतलब वही 1 किलो एप्पल हम 50 में ही खरीद पा रहे हैं, वो 70 में खरीद पाते हैं। इसका मतलब हमारी परचेजिंग पावर ज़्यादा है। ये परचेजिंग पावर का इशू है। कुछ चीज़ें जो हैं, अधिकतर चीज़ें अमेरिका में महंगी मिलती हैं। महंगी का मतलब ऐसे ही देखा जाता है कि कितने डॉलर का पेमेंट कर रहे हैं और उसकी रुपए में वैल्यू कितनी बनती है, और हम कितना यहाँ पर कितने रुपए चुका रहे हैं, और वहाँ पर अगर उस डॉलर को रुपए में कन्वर्ट करें तो वो कितने रुपए चुका रहे हैं, कोई जीन्स के या फिर कोई भी सामान के। तो यहाँ पर हमने देखा कि वो $1 चुका रहे हैं, मतलब 70 रुपये चुका रहे हैं। हालांकि वो तो डॉलर ही चुका रहे हैं, लेकिन उसकी वैल्यू 70 रुपये के बराबर है। मतलब वहाँ पर 70 रुपये में 1 किलो मिल रहा है, यहाँ पर हम 50 में ही खरीद पा रहे हैं। तो हमारी परचेजिंग पावर ज़्यादा है इंडियंस की, ये मान लीजिए। और ओवरऑल देखा जाए सब चीज़ों के अंदर तो इंडियंस की परचेजिंग पावर ज़्यादा ही है, क्योंकि चीज़ें यहाँ पर थोड़ी सस्ती मिलती हैं कंपैरेटिवली। तो ये परचेजिंग पावर है। और आपको याद होगा, वैसे तो हमारा स्थान ऊपर है, छठे स्थान पे है जीडीपी नंबर्स में, लेकिन परचेजिंग पावर पैरिटी के हिसाब से हम थर्ड नंबर की Economy है। कल को हम चीज़ें खरीदने की बात करें, परचेजिंग पावर की बात करें, तो हम थर्ड सबसे बड़ी Economy है। ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पर जो है जीएनपी का कॉन्सेप्ट काम आता है, क्योंकि यहाँ पर नेशनल प्रोडक्ट की बात हो रही है। तो नेशनल की जब हम बात करते हैं तो ये कॉन्सेप्ट काम में आता है। और इसका मतलब ये क्वालिटेटिव एस्पेक्ट भी बता रहा है, क्वालिटेटिव, क्योंकि जब ये परचेजिंग पावर का भी इसमें एस्पेक्ट लागू होता है, इसका मतलब परचेजिंग पावर तो एक क्वालिटेटिव एस्पेक्ट हो गया ना, कि हमारी परचेजिंग पावर ज़्यादा है। यहाँ पर चीज़ वही है, फिजिकल आइटम वही है, लेकिन हमारी परचेजिंग पावर ज़्यादा हो गई, मतलब क्वालिटी की बात आ गई। तो क्वालिटेटिव एस्पेक्ट भी होता है जीएनपी, तो आपसे पूछ सकते हैं, इतना आप याद रखिए कि क्योंकि ये इंटरनल और एक्सटर्नल स्ट्रेंथ जो है Economy की, उसकी भी बात करता है। अब ये कैसे करता है वो एक बड़ा डीप कॉन्सेप्ट है, उसको हमें नहीं समझना। आप इतना ही याद रखिए कि क्वालिटेटिव की बात भी हो रही है, क्योंकि यहाँ पर नंबर्स तो आ ही रहे हैं, लेकिन साथ में परचेजिंग पावर की बात भी कर रहा है, कुछ क्वालिटी की बात भी कर रहा है। तो जीडीपी से ज्यादा एग्जॉस्टिव कॉन्सेप्ट है ये नेशनल इनकम का, क्योंकि नेशनल इनकम हमें निकालनी है, हमें डोमेस्टिक इनकम नहीं निकालनी होती है, हमें नेशनल इनकम के नाम से मैंने टॉपिक स्टार्ट किया है। तो ये तो ज़्यादा नेशनल इशू हो गया जीएनपी का जीडीपी से, लेकिन जीडीपी ज़्यादा यूज होता है और ये नेशनल है, लेकिन ये भी काम आता है, ये कहने का मतलब है।
तो कंपैरेटिवली हो सकता है जीडीपी ज़्यादा काम आए कंपैरेटिव इकोनॉमिक्स में, वर्ल्ड में, लेकिन जीएनपी जो है वो क्वालिटी की बात भी करता है। इसलिए परचेजिंग पावर वगैरह का जो नंबर्स देते हैं कई बार आईएमएफ वगैरह कि कौन सा देश पीपीपी के हिसाब से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ज़्यादा ऊपर है, तो उसमें ये काम आता है। अब देखिए इसमें प्राइवेट रेमिटेंसेस की बात आई है, तो किसी देश के लोग जो हैं कितना मेहनती हैं, कितना अपने देश को Economy को सपोर्ट करते हैं, बाहर जाके कमाते हैं, और तो ये भी एक अलग एस्पेक्ट हो गया किसी देश को जज करने के लिए। तो इकोनॉमिक्स में जजिंग बड़ा इंपॉर्टेंट इशू होता है। तो ये क्वालिटी की बात भी हो गई कि ह्यूमन रिसोर्स जो है इंटरनेशनल पार्लेंस में जो है उसका क्या स्टैंडर्ड है, क्या पोजीशन उसका है फाइनेंशियल सपोर्ट के मामले में। तो ये सारे क्वालिटेटिव एस्पेक्ट जो है वो इसमें डिस्कस होते हैं जीएनपी वाले इशू के अंदर, ठीक है। इसलिए ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें रिलेशन जो है बाकी वर्ल्ड से किसी कंट्री का, कितने रेमिटेंसेस आ रहे हैं, नेट इनफ्लो आउटफ्लो क्या है, एक्सटर्नल जो लोन्स वगैरह लिए हैं उसका क्या मतलब स्थिति है, वो सब इसमें डिस्कस होती है। इसलिए ये क्वालिटेटिव एस्पेक्ट भी हो गया जीएनपी। मैंने बोला जीएनपी में से अगर हम डेप्रिसिएशन को घटा देंगे, वही डेप्रिसिएशन जो हम जीडीपी से घटा रहे थे उसको घटा देंगे, तो हमारे पास में एनएनपी आ जाएगी। और एनएनपी जो है, एनएनपी बड़ा यूनिक कॉन्सेप्ट है और सबसे ज़्यादा एक्सेप्टेबल किसी देश की नेशनल इनकम जो है वो देखी जाए तो वो एनएनपी के हिसाब से ही बताई जाएगी, क्योंकि इसमें एक तो ये चीज़ क्लियर हो गई कि प्रोडक्ट कितना बना, जीडीपी से वो मिलता है हमें, फिर उसमें से हमने क्या घटाया, इनकम फ्रॉम अब्रॉड घटाया, फिर उसमें से हमने डेप्रिसिएशन भी घटा दिया। तो डेप्रिसिएशन तो घटना ही था चीज़ों का, अगर हमें नेट निकालना है तो, और वो घटना भी चाहिए क्योंकि वो प्रैक्टिकल बात होती है क्योंकि हर चीज़ में कुछ ना कुछ तो कमी आती है। वो अलग इशू है कि हम ज़्यादा कमी ज़्यादा डेप्रिसिएशन की रेट लगा रहे हैं, आप कम लगा रहे हैं, वो एक अलग इशू है, लेकिन वो ज़ीरो तो होता नहीं है, वो घटता तो कुछ ना कुछ है ही। तो डेप्रिसिएशन से नेट अमाउंट तो निकलेगा ही, तो नेट अमाउंट हमेशा ज़्यादा एग्जैक्ट बताएगा। तो नेट तो हमने निकाला ही, ऊपर से इसमें हमने इनकम फ्रॉम अब्रॉड का भी एडजस्टमेंट कर लिया कि नेट आउटफ्लो हो रहा है या इनफ्लो हो रहा है, तो सब चीज़ें एडजस्ट हो गई, मैक्सिमम चीज़ें एडजस्ट कर ली हमने जीडीपी में से। इसलिए सबसे क्लोज हम पहुंचे नेशनल इनकम के एनएनपी के थ्रू, जीडीपी और उसमें से इनकम फ्रॉम अब्रॉड को घटाना है, और इंडिया के केस में ये माइनस होता है, ठीक है, और डेप्रिसिएशन घटता ही है इस तरह से। तो इंडिया के केस में क्या हो जाएगा formula, GDP minus income from abroad minus depreciation. India के केस में प्रेजेंट में ये हो जाएगा। तो आपसे पूछ लेंगे इंडिया के केस में प्रेजेंट में क्या फॉर्मूला लगेगा एनएनपी का, तो ये फॉर्मूला लग जाएगा GDP minus income from abroad minus depreciation, ठीक है, नोट कर लेना। तो इसको सबसे एग्जैक्ट नेशनल इनकम बोलते हैं एनएनपी को। This is the purest form of the income of a nation. अब इस एनएनपी में से टोटल पॉपुलेशन को डिवाइड कर दें, बट्टा कर दें, तो क्या आ जाएगा? Per capita income. जितना एनएनपी का नंबर आया उसमें अब 135 करोड़ को जो है डिवाइड कर देंगे तो फिर पता लग जाएगा कि पर कैपिटा इनकम कितनी है, पर हेड कितना पैसा आता है, वही पर कैपिटा इनकम है। इंडिया में पर कैपिटा इनकम कोई बहुत कम नहीं है, लेकिन ये सही पता नहीं लगता है। क्यों? क्योंकि इनइक्वालिटी बहुत ज़्यादा है, क्योंकि नंबर्स तो बहुत बड़ा आ जाएगा, अल्टीमेटली जीडीपी में से ही तो एडजस्ट हो रहा है सब कुछ, तो जीडीपी का नंबर तो ऊपर आएगा ही, क्योंकि देश में रिसोर्सेज तो बहुत हैं, लेकिन उनका डिस्ट्रीब्यूशन बहुत बहुत ही खतरनाक है देश में। कुछ के पास सब कुछ है, कुछ के पास कुछ भी नहीं है। तो बोलने के लिए पर कैपिटा इनकम इंडिया की है, लेकिन क्या सच में हर आदमी के पास उतना पैसा है? नहीं, ये इशू है। तो ये कमी भी है। लेकिन फिर भी पर कैपिटा इनकम जब निकालते हैं तो वो एनएनपी से पॉपुलेशन को डिवाइड करके निकालते हैं। अब इसमें देखिए, अगर डेप्रिसिएशन की रेट अगर हाई होगी तो पर कैपिटा इनकम लो भी हो जाएगी, क्योंकि हम उसको घटा ही रहे हैं। अगर ज़्यादा घटाना पड़ेगा तो अल्टीमेटली नंबर कम ही हो जाएगा, तो पर कैपिटा इनकम घटती भी है अगर डेप्रिसिएशन बढ़ता है। तो आपसे पूछ लेंगे कि क्या इनका रिलेशन है, तो डेप्रिसिएशन जो है वो अगर बढ़ता है तो पीसीआई कम होता है, मतलब इन्वर्सली ये प्रोपोर्शनल है। ठीक है, इस तरह से हो गया कि डेप्रिसिएशन जितना बढ़ेगा उतना ये घटेगा। क्वेश्चन आ सकता है सीधा इस पे कि डेप्रिसिएशन, क्या बताइए सेंटेंस सही कि गलत है? डेप्रिसिएशन जितना बढ़ता है उतना ही पर कैपिटा इनकम कम होता है, तो सही है। डेप्रिसिएशन जितना बढ़ेगा उतना ही नेशनल इनकम कम होता है, तो सही है, क्योंकि डेप्रिसिएशन को हम अल्टीमेटली जीडीपी उसमें से घटा ही रहे हैं। तो अगर डेप्रिसिएशन ज़्यादा घटाना पड़ रहा है, ज़्यादा हाई रेट है, तो ज़्यादा घटाना पड़ेगा, तो उतना ही नेशनल इनकम कम हो जाएगा। तो देखिए क्या होता है, अगर हम ऑटोमोबाइल और इंश्योरेंस कंपनीज को सपोर्ट करें तो हमें डेप्रिसिएशन के रेट्स बढ़ाने पड़ते हैं, लेकिन बढ़ा देंगे तो नेशनल इनकम कम हो जाएगी, और वो दिखती है फिर कि आपके देश की नेशनल इनकम कम हो रही है, आपके देश की पर कैपिटा इनकम कम हो रही है। तो ये इकोनॉमिक्स में बड़ा द्वंद्व चलता है, एक चीज को ऐसा करते हैं, एक को सपोर्ट करते हैं, दूसरे को नुकसान होता है, क्योंकि सब कुछ इंटर रिलेटेड है। इसलिए इकोनॉमीज अपना अपना डेप्रिसिएशन का रेट जो है वो फिक्स करती हैं, क्योंकि कोई एक स्टेप उठाएंगे तो ऐसा नहीं है कि टोटल फायदे में चले जाएंगे, कहीं ना कहीं उसका नुकसान भी होता है, तो वो उनको देखना पड़ता है टाइम के हिसाब से कि अब क्या करें, किस तरह से करें। अगला कॉन्सेप्ट है cost and price of national income. ये कॉन्सेप्ट नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे, बड़ा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अभी तक आपको शायद जो आया है समझ में, जिस तरह से आया है वो आपके फोकस पे डिपेंड करता है, आप कैसा नोट्स बनाते हो, कितना ध्यान सुनते हो। लेकिन फिर भी समस्या आती है, नहीं समझ में आता है, तो आप इसको रिपीट कीजिए। मैंने समझाया सब कुछ है, छोड़ा कुछ भी नहीं है, वो बस आप एक साथ कैच नहीं कर पाए होंगे। लेकिन अब हमने लेक्चर एंड कर दिया है, अब आप दोबारा सुनिए इसको तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। क्योंकि मैंने तरीका आपको बोला था पिछली क्लास में कि एक बार आप उस चीज़ को फॉलो कीजिए, एंड तक जाइए, एंड में आपको पता लग जाएगा, एक रफ आइडिया जाएगा कि हाँ एंड में होता क्या है। फिर आप उस चीज़ को दोबारा रिपीट करोगे तो आपको बहुत आराम से समझ में आएगा। लेकिन दोनों स्टेज आपको बहुत फोकस से फॉलो करनी है। हो सकता है पहली बार में आपको आधा समझ में आया, नहीं समझ में आया, लेकिन दूसरी बार में जरूर से आ जाएगा, ये गारंटी है। So thanks a lot, keep watching, it was Amit Saini.